मनुष्य जीवन का ध्येय, लक्ष्य, परम लक्ष्य, जीवन का परम आनंद अगर कुछ है, सारे सदशास्त्रों का, उपनिषदों का निचोड़ है जीवन का परम आनंद, वह परमात्मा है और कुछ नहीं। लेकिन मैं उसे छोड़कर इस संसार सागर में वैसे ही भटक रहा हूं जैसे एक मृग भटकता है पानी की तलाश में कि अभी पानी वहां मिलेगा, और प्रचंड गर्मी में वह मृग भटकता हुआ वहां जाता है जहां दिखता है कि पानी है, पर पानी है नहीं, प्रतीत मात्र, पानी प्रतीत होता है। खूब प्रचंड गर्मी पड़ती हो और रेगिस्तान में आप जाएं तो दूर से आप देखेंगे तो पानी जैसा कुछ तैर रहा होता है, और मृग को लगता है कि वहां पानी है, और मृग दौड़ता है, वहां जाता है तो वहां पानी होता नहीं। ऐसा प्रतीत हो रहा था। हमें भी यह प्रतीत होता है इस संसार सागर में हम वह सुख प्राप्त कर लेंगे जिसके लिए हमारा जन्म हुआ है। जीवन का वह सुख, जीवन का वह आनंद इस संसार सागर में हम खोज रहे होते हैं, यद्यपि हम भटक रहे होते हैं। जीवन का यह पल है, सिर्फ यही पल है, इसके बाद कोई पल नहीं है। अगला पल आएगा या नहीं आएगा, अगला पल और अगला हर एक पल हम सुनिश्चित कर लें, इसके लिए देवाधिदेव महादेव की उपासना की जाती है। अगला हर एक पल हम सुनिश्चित कर लें और अगला जन्म भी सुनिश्चित कर लें और भी अगला जन्म सुनिश्चित कर लें, और जब जब भी इस धरा पे आए तो महादेव की उपासना करते हुए और फिर महादेव में समाहित हो जाएं। ऐसे ऐसे हमारा जीवन बन जाए। क्या संभव है गुरुदेव? जीवन का वह आनंद, जीवन की वह चेतना, जीवन की वह गरिमा जिसके लिए मनुष्य जीवन हमें प्राप्त हुआ है, ऐसा भी चिंतन अपने गुरु के समक्ष बैठकर हाथ जोड़कर ये करें कि मनुष्य जीवन प्राप्त हो गया है, ये जो साधन धाम है गुरुदेव, साधन धाम मोक्ष कर द्वारा, गोस्वामी जी लिखते हैं, यही मनुष्य जीवन है जिसको हम साधन बना करके उस साध्य तक, उस शिव तक, उस आनंद तक पहुंच सकते हैं। महाशिवरात्रि का वह महोत्सव अभी जो हमारे समीप, हमारे समक्ष है, आने वाला है, उसके पूर्व में हम अपने मानस की ये तैयारी कर लें कि इस महाशिवरात्रि में वह अलख जगा ले, अलख वह अलख जला जगा ले कि वह निरंजन हमें प्राप्त हो। अलख निरंजन, वह अलख स्वयं में सदगुरु के माध्यम से जगा ले कि वह निरंजन हमें प्राप्त हो जाए।